तो अब हम बात करने वाले kotlin के अदर operator के बारे में तो operator के अंदर आपको arithmetic operator, relational operator, assignment operator, uninary operator, bitwise operator, logical operator देखने को मिल जाते हैं तो इस क्या operator जिससे आप arithmetic के अंदर additions बगेरा करते हैं, minor, subtractions, reminder find करने के लिए हम arithmetic operator को use करते हैं तो इससे पहला हम देख लेते हैं, arithmetic operator के अंदर relational find करने के लिए use किया जाता है, तो चलो सबको हम एक-एक example के तुरू समझते हैं, तो जिससे आपको और भी बैतर तरही से समझ में आएगा, तो सबसे पहला हम देख लेते हैं, arithmetic operator के बारे में, तो इधर आप देख सकते हैं, where A नाम से मैं 10 declare कर रहा हूँ, और where B नाम से मैं 5 declare कर रहा हूँ, तो इसका मैं addition करा रहा हूँ, minus करा रहा हूँ, multiplication, division, और जो कि last में इसका जो reminder रहेगा, वो find करके देगा, तो इससे कहते हैं, arithmetic operator, इस code को मैं करता हूँ, execute, तो आप देख सकते हैं, 10, 5, 52, और 0, जो कि हमारा successfully output मैं आगया, तो यह सारे जो science को use कर रहे हैं, उसे हम arithmetic operator के आजाता है, अब बात करते हैं, relational operator के बारे में, तो relational operator जैसे की greater than, less than, greater than, equal to, less than, equal to, equal to, and not equal to, जो कि relational operator के अंदर आते हैं, तो इसके लिए मैं जो कि एक example ले लेता हूँ, तो इदर आप देख सकते हो, well A equal to 5 मैंने well B equal to, मैंने 10 store किया हुआ है, इसके बाद मैं आप देख से तो well max नाम का मैंने एक variable create किया, अब इदर मैंने well को use किया, इसका value change नहीं होएगा, fixed value रहेगा, और आपको kotlin के अंदर एक benefit मिल जाता है, जैसे कि well max नाम का मैंने एक variable create किया, तो इसके अंदर जो भी output रहेगा, वो इस max के अंदर store हो जाएगा, और इदर B के इदर हमारा error आ रहे है, इससे मैं कर देता हूँ, comment, अब हमारा error चले गया, और last में जो हमारा output रहेगा, वो मैं print करा रहा है, तो well max के अंदर condition क्या लगाए, if A is greater than B, जो कि 5 हमारा 10 से greater है, ये condition हमारा false हो जाएगा, तो हमारा true होता है, तो A is greater than B आ जाएगा, और ये जो कि A हमारा assign हो जाएगा, और इदर आदर else के अंदर print LN, B is greater than A, तो ये हमारा condition true होएगा, क्योंकि 10 जो कि A से बढ़ा है, और जो कि इदर मैंने B को assign किया हुगा, और last में हमारा, जो कि well max के अंदर, हमारा value print हो जाएगा, तो इस बाद में फिर आप देख सकते हो, B जो हमारा successfully, इदर जो कि maximum value, जो max है, वो हमारा 10 print हो गया, तो ये पूरा का पूरा जो कि max के अंदर assign हो गया, तो B is greater than A, ये assign हुआ, इसके बाद में फिर 10 assign हो, तो ये पूरा का पूरा value, इस max के अंदर assign हो गया, और इस max को मैंने जो कि print करा दिया, max equal to dollar sign लगा के तो dollar के बारे में हमने अल्रडी बताए होगा, cotline के अंदर हम dollar भी use कर सकते, और ending में हम plus लगा के भी use कर सकते, तो ये तो हमारा greater than relationship हो गया, इसी तरह हम जो कि एना less than relationship को भी use करते है, जैसे कि मैं less than लगाने के बाद में save करता हो, run करता हो, तो अभी हमारा 5 ये print होएगा, तो इसे मैं code को run करता हो, और execute करता हूँ, तो आप देख सकते हो, हमारा 5 प्रिंट हो गया, और इसी तरह हमारा equal equal to option देखने को मिल जाता हो, तो इधर में equal equal to condition रहेगा, तो ये print हो जाए, यदि equal equal to condition नहीं रहेगा, तो ये वाला print होए, तो मैं जोटे नौत इक्वल टू लगा देता हो, नौत इकॉल टू लगाने के बाद में इधर आप देख सकते हो, ये मैं not equal to लगा दिया, ये ये on equal to है, तो हमारा condition फ्रस्ट वाला print हो, ये ये equal equal to है, तो हमारा condition second वाला print हो, तो आप देख सकते हो, जो कि ये not equal to, नहीं 10, 10, same to same value तो हमारा else वाल प्रिंट होगा, maximum equal to 10, तो इस तरह हमारे relational operator को use किया जाता है, तो आपको सभी relational operator मने बता दिया, अब next हम बात करते हैं, assignment operator के बारे में, तो assignment operator क्या होता है, जैसे आप देख से, तो plus equal to add करने के लिए, minus equal to, मतलब minus करने के लिए, multiplication equal to, मतलब multiplication करने के लिए, divide equal to to divide करने के लिए, reminder equal to, मतलब reminder find, मतलब mod find करने के लिए, तो अब इसको मैं example के तुरू बताता हूँ, तो इसका मतलब क्या होता है, जैसे कि मैं इदर where नाम कर, और number नाम कर एक variable create करता हूँ, और इसके अंदर 10 assign कर देता हूँ, और इस number के अंदर मैं number plus 5 लिखता हूँ, तो आप देख सकते हूँ, इस number के अंदर जो कि 15 आ जाएगा, अब यही चीज़ आप दुसरे तरीके से भी लिख सकते हूँ, उसके लिए आपको assignment operator को यूज करना पड़ेगा, वो किस तरा करना है, इदर मैं लिखता हूँ, number, number equal to plus, equal to, बाद मैं फिर इ हो गया, अब इस code को मैं कर देता हूँ, comment और इसे भी मैं कर देता हूँ, comment, इदर मैं लिखता हूँ, print ln और फिर से मैं लिखता हूँ, number और इस code को फिर से मैं execute करता हूँ, तो आप देख सेखते हो फिर से हमारा 15 प्रिंट हो गया तो यह जो लंबी लाइन का कोड है वो ही हमारे शौट लाइन में करते था तो इसके लिए हम यूज करते हैं इसका मतलब यह वाला हो जाएगा इसका मतलब यह यह वाला हो जाएगा इसे मैंने कमेंट कर दिया तो इसी तर हमारे डिविजन भी वक करता है तो इधर में लगा देता हूं जो कि फर्स्ट अपल मुल्टिकेशन का तो यह मैंने मुल्टिकेशन लगा दिया अब इसकोड को मैं रण करता हूं तो हमारा यह क्या होगा मंट्टिकेशन के अंदर आंस्र में पहले बता देता तो बात में एक्जियूट करता है तो नमबर के अंदर 10 इंट्र 550 तो इइधर भी यह सेम इसी तरह वग कर ü произ इस संटे साइन को और इससे मैं करता हूँ execute तो हमारे reminder जो कि 0 है तो 0 आ गया तो इस तरह ये जो कि assignment operator को use किया जाता है अब next हम बात करते है यूनिनरी operator के बारे में तो यूनिनरी operator क्या होता है जो कि increment, decrement किया जाता है उसे कहते है यूनिनरी operator तो ये चीज मैं आपको दिखा देता हूँ तो ये सारे sign यूनिनरी operator के अंदर हाते plus a, minus a, plus plus a, minus minus a और not equal to a तो इससे कहते है यूनिनरी plus, यूनिनरी minus, increment by one, decrement by one not तो इसका मतलब क्या होता है जैसे कि for example आपने negative value दिया हुए इससे आपको positive करना है तो आपको plus लगा देना तो वो positive हो जाएगा और आपने positive value दिया हुए उससे आपको negative में convert करना तो आपको minus लगा देना तो वो minus में हो जाएगा और इधर जो कि direct increment करना है for example आपको one increment करना है तो आपने कोई timer लगा हुए फिर कुछ भी शीड लगा हुए तो इसको आप one by one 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 increment करना चाहिए कुछ भी task complete होने पर तो तब जाके हम यह increment decrement को use करते है तो इसे मैं आपको example के तुरू समझाता हूँ तो बहुत सिंपल है यह भी तो इधर where नाम का मैंने a लिया हुआ है variable a declare किया हूँ इसके अंदर 10 assign किया है where b नाम का variable create के इसके अंदर 5 assign किया और flag create किया हूँ इसके अंदर मैंने true डाला तो यह 5 हमारा negative number हो जाएगा minus 5 हो जाएगा और इधर देख सकते हूँ जैसे कि plus plus a कर रहा हूँ तो मतलब इसके अंदर increment हो जाएगा 10 हमारा 11 आजाएगा output में और इधर मैं minus कर रहा हूँ minus minus b तो 4 का हमारा जो की 5 का हमारा जो की 4 हो जाएगा और flag तो not लगाया हुआ तो मत यह not हमारा opposite work करेगा तो इस code को मैं करता हूँ execute तो इसके पहले उपर के code को मैं करते ता हूँ comment तो देख सकते हो 10, minus 5, 11, 4 और false जो कि हमने true लिया था false तो इस तरह यह उपरेटर अब काफी लोग को लगता रहेगा कि इधर यह increment आगे लगाया हुआ यह increment पीछे लगाँगा तो क्या output आएगा तो सबसे पहला A के अंदर find करेगा 10 है तो 10 हमारा print हो जागा और बाद में plus plus है तो बाद में increment होएगा पर output में हमारा इधर 10 ही आएगा तो अभी फिला 11 आ रहा है तो इस code को मैं करता हूँ execute अभी 10 आ रहा है और इसके बाद में increment हो रहा है वो भी चीप में आपको करके दिखा दूँगा तो आप देख सकते हो हमारा increment बाद में हुआ तो 11 सकसफुली प्रिंट हो गया तो इसी तरह यह minus जो कि आप पीछे लगा होगे तो यह ना बाद में minus होगा पहले हमारा जो value वो print हो जाएगा तो b के अंदर 5 है जो मैं print करने बोल रहा तो यह 5 print हो जाएगा और बाद में फिर आगे इसे minus minus भी मिलेगा execute करते टाइम पे तो इस b को minus करेगा मतलब 5 रहेगा 5 के अंदर 4 डालेगा और इधर जो कि मैं बी को print कराता हूँ तो इसे मैं करता हूँ execute हो तो देख सकते हूँ हमारा जो कि 4 बाद में print हो गया पहले जो कि सबसे पहला 5 प्रिंट हो बाद में minus हो बाद में 4 तो यह आगे भी plus plus use के जाता है और last पीछे भी plus plus use के जाता है तो दो टाइप से increment आपको देखने को मिलते है तो आप इसे practice करोगे तो और भी बैदर तरीके से पता चलेगा जितनी भी चीज़े मैं बता रहा हूँ सब की सब आप practice कीज़े practice करने से आपको सब चीज़े पता चलेगी